आज बाबा, हम सब को फिर से नसा चड़ा रहे हैं बच्चे, जिसको सारा संसा डून रहा है, जिसके लिए भक्तिर्थों पर जा रहे हैं, जिसको पाने के लिए वेद सास्त पढ़े जा रहे हैं, तुम अब उनके सम्मुख बैठे हो, बहुत सुन्दर बात है ये, मैं आया हूँ, तुम सब को फिर से देवता बनाने के लिए, सबसे बड़ा हीरो पार्ट इन लक्ष्मि नारायन का है, यही ब्रह्मा सरस्वती बनते हैं, फिर यह तपस्या करके नर से नारायन, नारी से लक्ष्मि यानि ब्रह्मा से नारायन, और सरस्वती से शिरी लक्ष्मि बनते हैं, सबसे बड़ा सुन्दर पार्ट इनका हर तुम भी इनके साथ हो मैं फिर से इनका राजिस्थापित कर रहा हूँ तुम भी उस विश्व के मालिक बनोगे क्यों क्योंकि तुम मेरे साथ वो राजिस्थापित करने में सहयोग कर रहे हो तो जो बनाएंगे वही तो पाएंगे तो बावा बहुत नसा चड़ा रहे हैं बार बार कहा अब तुम बाप के सम्मुख बैठे हो इस ब्रह्मा को भी नसा रहता है मैं ये देच छोड़ कर नारायन बनूँगा बहुत खुशी में रहते हैं तुम बच्चों को भी ऐसे अपाहर खुशी में रहना चाहिए तुम वेदसास्त बढ़ते रहें उनसे तो तुम्हें कुछ मिला नहीं पता इंचला मैं कौन हूँ अब मैं कहता हूँ ये सब पर ना छोड़ दो मैं तुम्हें ग्यान का सार सुना रहा हूँ मैं ग्यान का सागर हूँ तुम तीर्थों पर भटकते रहे यात्राएं करते रहे अब मैं तुम्हें सच्ची सहज योग की यात्रा सिखा रहा हूँ इसमें गुद्धी यात्रा करती है मन यात्रा करता है परमधाम की और सिर्वावा की और तो तुम्हें अभी कहीं भटकने की जरुरत नहीं है, मैं तुम्हारे सम्मक हूँ, मैं इस भारत को फूलों का बगीचा बनाने आ गया हूँ, ये कांटों का जंगल बन गया है, बहुत सा उकार था, खुसबू थी भारत में, आज बावा ये सब बोल रहे हैं, तुम फिर से इस भारत में खुसबू भर रहे हो, पवितरता की खुसबू, दैवी गुनों की खसबू, तो ये भारत फिर से स्वर्ग बन जाएगा, बस तुम्हें चेक करना है, इस कांटों के जंगल में रहते हुए, तुम्हारे अंदर को एक कांटा नहीं होना चाहिए, सबसे बड़ तक भी करोध नहीं करते, तुम्हें भी इन कांटों को निकालना है, क्योंकि सुगंदित खुसबू दार फूलों का बगीचा बनाना है, तो अपने को चेक करो, हमारे अंदर कोई कांटा तो नहीं, हम करोध तो नहीं करते, और इसके लिए सभी को बहुत अच्छा अभ्या करते रहना है, तुम्हें भक्ती में बहुत दान पुन करते रहे मेरे नाम पर, अब मैं डारेक्ट तुम्हारे सामने बैठाओं, तो मेरे इसकारियों में अपना सब को लगाओ, तुम्हें बहुत बड़ी प्राप्ती होगी, मैं तुम्हें ये नहीं कहता कि मकान ना आराम से रहो, अपने खाने पीने का भी बहुत अच्छा रखलो, भारत में ही दान पुन करने का बहुत रिवाज है, इस कारिये में तुम सहयोगी बनो, अब देखो, तुम दुकान करते हो, दुकान में सोदा देते हो, ये व्यापार करते हो, अब बाप से भी व्यापार करो बाप के पास तो अविनासी ज्ञानरतनों का खजाना है तुम सब को ये व्यापार करना सिखा दो ताकि सभी भगवान से व्यापार करके बड़ी से बड़ी प्राप्ति कर सके मैं आया हूँ संगव्योग पर अब ये पुरसोत्तम संगव्योग है मैं कल्प कल्प नहीं आता हूँ मैं तुम्हारे सामने बैठा हूँ अब डायरक्ट तुम मेरे से बात कर रहे हो डायरक्ट मेरे कारियों में सहयोग कर रहे हो तो तुम्हें पदम गुना मिल जाता है तो बाबा आज हम सभी को बार बार ये समर्ते दिला रहे हैं, तुम्हें बहुत इस्वरी नसे में रहना है, खुशी में रहना है, तुम्हारे चेहरे से सब कोई दिखाई देता रहे, कौन हमें मिला है, ज्यान का सागर, स्वैम, हमें ज्यान दे रहा है, व्यापार सिखा रह तो हमें देखना है हम भगवान के साथ व्यापार करते हैं, कैसा अच्छा व्यापारी थोड़ा सा लेता है, सब कुछ दे देता है, पुराना ले लेता है, बहुत कुछ नया बना कर दे देता है, तो तुम्हें अपने अंदर सद्गुणों की खुसबू भी भरते चलना है और अच्छी महनत करनी है बिना महनत के तो कुछ मिलेगा नहीं तुम्हें इन विकारों को जीतने की महनत करनी है कुछ भी काटा अपने अंदर रहे न जाए मैं तो चुपता रहेगा, दुख देता रहेगा, तुम्हें अपने कर्मों पर भी बहुत ध्यान देना है, तो क्रोध पर हमें विजयी बनना है, आज विशेश रूप से इस पर चिंतन करेंगे, क्रोध क्यों आता है मुझे, दुसरों से ज़्यादा काम नहीं रहती हैं, वो पूरी नहीं होती, तो क्रोध आता है, काम क्रोध को जनम देता है, काम वासना जादा तो नहीं है, इच्छाएं पूर्ण नहीं होती, क्रोध आता है, हमें स्वयम को इन कामनाओं से मुक्त करना है, और एक स्लोगन याद रखेंगे, धैर ये वत्थ होकर इस क्रोध पर वि ने बनाया ही क्यों? आधा सुख आधा दूह ऐसी बात नहीं है. थ disclosure फौर्त सुख मिलता है तुमें, थोड़ा सा कल्युक के अंत में आकर दुख मिलता है. ये बना बनाया खेल है, ये किस ने बनाया, क्यों बनाया ये प्रशन नहीं उठता. मन उस अपने कर्मों के आधार पर इसमें शुक और दुख पाता रहता है वर्दान है सहनसील ताके गुन द्वारा कठोर संसकार को भी बदलने वाले संतुस्त मनी भव बहुत अच्छा संबंद है जो संतुस्त रहते हैं वो सहनसील बहुत होते हैं और जो सहनसील होते हैं वो खुद तो सोफ्ट रहते ही हैं लेकिन दूसरों के भी कड़े संसकारों को सोफ्ट कर देते हैं तो अपनी सहनसील ताके द्वारा जो संबंद में रहने वाली आत्माएं हैं जिनके को कटू संसकार रहते हैं भी बोलने का संस्कार है, गुशा करने का संस्कार है, उसको भी वाइब्रेशन्स देकर ठीक कर देना है, यह है संतुस्त मणियों की पहचान, तो आज हम फील करेंगे, भगवान के सम्मुख बैठे हैं, और अभ्यास होगा और सुन्दर, मैं मास्टर ग्यान्सूरिये हूं, और ग्यान्सूरिये बावा सामने है, सम्मुख है, सामने से उसकी किरने पड रही है, हर गंटे में एक बार ये सुख दनुभूती करेंगे, ये योग की बहुत पावर्फूल इस्थिती है, ओम शान्ति अच्छिक, फर ईपीस्फुल लएफ